नमास्कार दोस्तों स्वागता आपका अपने यूट्यूब चैनल आरजेनर सिंग एकेडमी पर फ्रेंड्स आज बात करने वाले एक न्यूव पर्मानेंट वेकेंसी के बार में जो की एक पर्मानेंट वेकेंसी है ओके और टोटल पोस्ट की बात करेंगे पूरे डेटेल से स हर एक पॉइंट आपको बताने वाला हूं क्या इसमें एजुकेस्टन रहने वाली है कैसे आपको एपलाई करना है सेलक्शन प्रोसेस क्या होने वाला फीस कितनी है एज क्रैटीरिया इसमें क्या रहने वाला है और सबसे इंपोर्टेंट इसको कौन-कौन एपलाई कर सकता है क्या इसमें qualifications रखी गई है सारी डीटेल से मैं आपको इस्टे बाज बताने वाला हूँ तो वीडियो को इन तक जूर देखिएगा चैनल पे नहीं हो तो subscribe करें वीडियो पसंद आए तो like जूरू करेगा तो friends इसकी जो official website है इसमें से आपको download कर लेना है इसका official website से इसका link म मैं आपको description box में दे दूँगा तो friends चलते हैं इसको official notifications पर फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको बताए vacancy को government medical college रतलाम के द्वारा इस vacancy को निकला गया है ओके और इसमें सबसे important कि इसका जो online आपको apply करना है staff nurse की post है और online इसको MP online की जो website है www.mponline.gov.in पर आप इसको 25 अपरेल 2021 तक साम को रात को 12 वजी तक आप इसको apply कर सकते हैं ओके तो इस vacancy के बारे में मैं आपको पूरा बताने वाला हो तो महिला staff nurse की vacancy टोटल यह महिला female candidates है जो female staff nurse है उसके लिए vacancy रखी गई है total post है 390 में post रहने वाली जिसमें से सीधी बरती है तू 309 post को reserve किया गया है और सवीदा है तू 20% जो vacancy है उसको 81 जो post है जो candidates वहाँ पे सवीदा में लगे हुए हैं उनके लिए इसमें 81 post को reserve किया गया है सीधी बरती के लिए जो staff nurse की vacancy है उसमें 309 post है जिसको अलगलग category में यहाँ पे इसको divide किया गया है यह आप देख सकते हो next बात करते हैं 81 post के बारे में तो 81 post जो सीधी बरती है यह वहाँ पे जो candidates लगे हुए है सवीदा के अंदर उनको 20% में reserve किया गया है next अगर बात करें educational qualifications के बारे में तो educational qualifications इसके अंदर नियूंतम जो दी गई है वो मैं आपको बताने वाला हूँ 10 plus 2 जो की आपका physics, chemistry and biology के साथ में आपका 12 उत्रियन होना जरूरी है BAC nursing या GNM candidates इसमें apply कर सकते हैं मद्धे परदेश nursing council के साथ में आपका यहाँ पे registration होना जरूरी है Next बात करते हैं वेतनमान जो आपका वहाँ पे बत्ते प्लस जो भी आपका salary package रहने वाला है वो ब्यवता देता हूँ Stop nurse के लिए 28,700 plus level 5 के आदार पे आपको यहाँ पे salary मिलने वाली है Next इसमें दिया गया कि जो मंगाई बत्ते और अन्ने जो बत्ते वहाँ पे दिये जाते हैं वो सारे इसमें लागू होने वाले हैं और जो नियूक्त करमचारी पर नवीन पेंसन योजना सासन के अदिल सानुसार प्राइबावी होगी जो आपका वहाँ पे नियू पेंसन स्किम के अदार पे जो भी है वो आवाँ पे आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा Next बात करते हैं कुछ यहाँ पे important point सरते दिये गई है तो मैं आपको पहले बता देता हूँ vacancy को दिया गए है कि उमिद्वार को मद्य परदेश का मूल निवासी होना चाहिए तब ही आप इसके लिए apply कर सकते हो और जो age limit के बारे में अगर बात करें तो इसमें age limit भी दी गई है age limit आपका अनारक से जो वर्ग उसको 18 से 40 साल तक आप apply कर सकते हो और जो other category है उसको 18 से 45 साल तक उसको apply कर सकते हैं अधिकत्व 5 वर्ष का इसमें छूट दिया गया है next बात करते हैं कुछ important point इसके बारे में तो important point है इसमें अगर आपका percentage based वेकेंसी होने वाली है तो high school का high secondary school का जो percentage है उसमें 20% marks तो high secondary school का यहाँ पर लिया जाने वाला है next 70% जो marks है वो यहाँ पर BAC nursing और G&M candidates जो percentage है उस आदार पर आपको यहाँ पर होने वाले हैं प्लस MSC nursing के 10% आपको यहाँ पर count किया जाएगा total 100 का यहाँ पर उसको calculate किया जाएगा तो यह vacancy है तो percentage based में है और आप इसको देख सकते हूँ और कुछ important point आपको केसे apply करना है क्या इसमें process होने वाली है वो भी मैं आपको बता देता हूँ तो online आवेदन प्रारम होने के तीती है 2 April 2021 और online आवेदन जमा करने के अंतिम तीती है 25 April 2021 और आवेदन में तुरूटी सुदार है तो प्रारम तीती 24 April 2021 प्लस आवेदन में तुरूटी सुदार है तो अंतिम प्रारम तीती 26 April 2021 किस तो ये डेट इसमें दी गई है तो आपको इसको अधियर रखना है नेक्स्ट अगर एप्लिकेशन फिसके बारे में बात करें तो जो अनारक्सित वर्क के जो केडिडेट से उनको 1000 रुपे यहां पर आपका होने वाला है जो अधर केटेगरी है जैसे कि अनुसी चीज़ जन जाती है तो यहां पर 800 रुपे दिये गए है और अन्य पिछड़ावक जैसे केवल गेर क्रिमिनल एयर तता अनारक्सित वर्क के जो केडिडेट से उनको 900 रु उस तक में दिया गया है जो भी डाउनलूड करना है इसको पढ़ना है पूरा जो भी इसकी कंडिशन टर्म कंडिशन दी गई उसको सार आपको रीड कर ले रहे हैं नेक्स्ट आवेदक जो अगर आपको आवेदन करना है तो MP Online की जो वेबसाइट है जो आपको गेरे में द Registration Certificates, Counseling, Nursing Certificates भी होना जरूरी है जाती परमान पत्र है और वहां का जो रेजिदेंस Certificates है वो भी आपका यहां पर जरूरी है और सबसे इंपोर्टेंट इसमें दिया गया है कि पड़ते एक दस्तावेज फोटो एंड सिगनेचर साई 200KB आपकार से अधिक ना हो जो भ कोमेंट से अपलोड नहीं होंगे ओके और नेक्स्ट सबसे इंपोर्टेंट में जो मैं आपको बताने वाला हूँ आपका जो आविदन का जो फीस है क्रेडिट कार्ड डेविड कार्ड के मादिम से प्रिक्सा सुल्क जमा करवा सकते हो ओके यह भी दिया गया है नेक्स्ट जो की यह जो नों डिपनेबल जो टीस है यह आपको दुबारा एक बार आपके पास में कड गई है तो आपको दुबारा नहीं मिलेगी तो ध्यान से पेपर को इसकी जो रूल बुक दी गई है इसको कमप्लेट आपको पढ़ने के बाद महीं आपको इसका फोरम प्लाइप कर देना है लास्ट डेट मैंने आपको बता दी है 25 अपरेल 2021 तक आप इसको एपलाई कर सकते हो और केवल महीला अभ्यारतियों के लिए इस वेकेंसी को रखा गए है तो फ्रेंड्स मैंने पूरी डीटेल चे आपको इस वेकेंसी के बारे में बता दिया है फिर भी अगर कोई एसा पॉइंट जिसमें अगर आपको डाउट हूँ तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जुरूर कमेंट करें रिपलाई करने की कोशिस करूँगा ओके मिलतें नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए स्वास्त रहे मस्त रहे दन्यवास फ्रेंड्स झाल झाल स्वास्त झाल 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 झाल